नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्टिप सिंधी में आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तो आज हम एक ऐसी औहशणी के वारे में बात करेंगे जिसे सुन आप बहुत खुश हो जाएंगे दोस्तो इस ओशदी का नाम है आवला आप सभी जानते हैं कि आवले से कितने फायदे होते हैं हमें आवले के निरंतर यूज से आप बहुत सारी परिशानियों से छुटकारा पाते हैं साथ ही आवला आपके सरीर में बहुत सारी बिमारियों को भी खत्म करता है दोस्तो अगर आप निरंतर आवले का उपयोग करते हैं तो आपको इसके रिजल्ट बहुत ही चौकाने वाले मिलेंगे दोस्तो कहते हैं कि बुजुर्ग की बात और आवले की स्वाद बाद में ही मिलता है इसका फल बहुत ही उत्तम होता है दोस्तो आवले का सेवन हमें रोजाना करना चाहिए आवले में बहुत सारे प्रोटीन्स होते हैं बहुत सारे पदार्थ होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही उत्तम वह महतोपूर्ण होते हैं दोस्तों आप सब जानते हैं कि आवला में बहुत सारे गुन होते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं इसमें बहुत सारे ऐसे प्रोटीन भी होते हैं जो हमारे लिए बहुत फाइदे मन्द हैं जैसे विटेमिन A, विटेमिन C, आईरन, एंटी ओक्सिडेंट, पोटेसियम, प्रोटीन, मेगनेसियम, कार्बो हाइड्रेड, फाइबर, बी कॉम्पलेक दोस्तो अगर आपको डाइवेटीज की प्रॉबलम है यानी सुगर की प्रॉबलम है तो आप रोजाना आवले का सेवन करें इससे आपको बहुत ही फाइदा मिलता है क्या आप जानते है कि आवले के निरंतर उपयोग से आप डाइवेटीज के साथ साथ बहुत सारी या फिर ओईल में आमले का गुण देख सकते हैं आमले को आप कच्चा भी खा सकते हैं या फिर इसका मुरब्बा भी खा सकते हैं या फिर आपके लिए बहुत ही फाइदे मंद होगा अगर आप रोजाना एक गलास गर्म पानी में आमले का रस मिला कर पीते हैं यह आपके होंगे कि आज से करीब पचास से सौ साल पहले हमें शैंपू का नामों निसान नहीं पता था उस वक्त हम अपने बालों को धोने के लिए आउला रीठा का ही इस्तमाल करते थे जो हमें हमारे काले लंबे घनेव खुबसुरत बाल देने में मदद करता था दोस्तों आज के डे आउले का उपयोग करें जिससे हमें क्यामिकल भरी कॉस्मेटिक्स को यूज नहीं करना पड़े और हम अपने हर चीज में आउले से फाइदा उठा सकते हैं दोस्तों ये तो थी बालों के लिए क्या आप जानते हैं कि आउला रोजाना खाने से हमारा वजन भी घटता है अ आपको भूग कम लगती है जिससे आपके मोटाविलेजम कम होते हैं जिससे आप अपना वजन घटा सकते हैं तो दोस्तों आप रोजाना गर्म पानी के साथ आउले का रस लेंगे तो आप अपना वजन घटा सकते हैं बहुत ही असानी से साथ ही अगर आप रोजाना आउले के रस का सेवन करते हैं या फिर आवले का मुरब्बा या फिर कच्चा आवला खाते हैं तो आप अपनी आखों की रोशनी बहुत अच्छी तरह बढ़ा सकते हैं दोस्तों अगर आपको आखों में परिशानी है आप लेंस या फिर चस्मा लगाते हैं तो आवले का सेवन आप आपको इन परेशानियों से छुटकारा मिल जाता है। दोस्तों बहुत से लोगों को ये पता भी नहीं है कि आवले के रेगुलर यूज से आप कैल्सियम बढ़ा सकते हैं। जी हां दोस्तों अगर आप अपनी बॉड़ी में कैल्सियम बढ़ाना चाहते हैं जैसे आपको दांतों में दर्द या जोडों में दर्द रहता है तो इसके लिए आपको आवले का सेवन करना बहुत फायदे मन्द होगा। इससे आपकी सरीर में कैल्सियम बढ़ती है जिससे आपको परेशानिया नहीं होती और इन सारी परेशानियों से छुटकारा मिलता है इतना ही नहीं दोस्तों आउले के रेगुलर यूज से आप हिर्दय के परेशानियों से भी छुटकारा पा सकते हैं यानि अगर आपको दिल की परेशानी है हिर्दय में किसी भी तरह की जाना करें चाहे आप चोर्न ले या फिर मुरब्बा या फिर कच्छे आउले का रस ये आपके लिए बहुत ही फायदे मन्द होगा दोस्तों आउले के निरंतर यूज से आप केलस्ट्रॉल घटा सकते हैं ये हमारी गुड केलस्ट्रॉल बढ़ाने में और बैड करता है जिससे हम बहुत अच्छी तरह लाइफ जी सकते हैं बिना किसी परिशानी के दोस्तों अगर इसके साथ आपको और भी बहुत सारी परिशानी है जैसे अगर आपको कब्ज की परिशानी है तो रोजाना एक गलास गर्म पानी के साथ आउले का रस मिलाकर पिएंगे तो आपको कब्ज से छुटकारा मिलेगा आउला महिलाओं के लिए भी बहुत फाइदेमंद है महिलाओं को होने वाली बहुत सारी परिशानी हों का सिर्फ एक हल है आउला आउले के रेगुलर यूज से महिलाओं को होने वाली बहुत सारी परिशानी हों से छुटकारा मिल यानि यूरीन के थुरू निकल जाते हैं आउले में एंटी एजिंग भी होता है जिस वज़े से जो निरंतर आउले का उपयोग करते हैं उनकी त्वचा हमेशा बहुत अच्छी रहती है उनके चहरे में जुरिया नहीं आती और उनके चहरे पे कील मुहा से दाग धब्बे भ कब्ज की वज़े से होती है अगर आपको कब्ज है तो आप आउले का निरंतर उपयोग करें रोजाना एक ग्लास गर्म पानी के साथ अगर आप आउले के रसका सेवन करते हैं तो इससे आपको कब्ज से भी छुटकारा मिलता है दोस्तों आपको पता ही होगा कब्ज की पर सेवन करते हैं तो इससे आपकी खाना पचने में मदद मिलती है साथ ही आपको कब्ज की परिशानी नहीं होती और कब्ज ना होने पर आपको बावासीर जैसे बड़े बिमारी से छुटकारा मिलता है अगर आपको बावासीर है तो एक चमच चुर्ण के साथ एक चमच आउ छोटी लेकिन बहुत ही बड़ी बिमारी कह सकते हैं पत्री अगर आपके पेट में पत्री यानि स्टोन है तो मुझे पता है कि ये बहुत ही कश्ट दायक और दर्द दायक होता है तो दोस्तों अगर आपको पत्री की परिशानी है तो आउले के चुर्ण को मूली के साथ प दर्द दायक बिमारी से छुटकारा मिलता है साथ ही दोस्तों अगर आपको खासी है और आप परिशान है खासी की वज़े से तो रोजाना आउले के मुरब्य के साथ एक गलास गाई का दूद रोजाना लेने पर आपको पुरानी से पुरानी खासी से छुटकारा मिल जाएगा अगर आपकी खासी से आपके गले में दर्द भी होता है तो आप मुरब्वे को शहत की साथ लें इससे आपके गले का दर्द भी खतम हो जाएगा और आपको खासी की समस्या से भी छुटकारा मिल जाएगा दोस्तो अगर आपको नकसीर यानी नाक से खुन निकलने की परिशानी है तो इसके लिए भी आउला बहुत कारगर है अगर आपको ये परिशानी है तो रोजाना बकरी के दूद में एक चमच आउले का रस या फिर एक चमच आउले का चुर्ण मिलाकर पीने से आपको ये परिशानी नहीं होगी या यूँ कहें कि ये परिशानी जड़ से खत्म हो जाएगी दोस्तो अगर आपको पेशाब में जलन है तो आप आउले का सेवन करेंगे बहुत जल्द आपको इस परिशानी से भी चुटकारा मिल जाएगा तो दोस्तों ये सारे गुड़ थे आउलाके जो आप रेगुलर यूज करके बहुत सारी परिशानीों से चुटकारा पा सकते हैं तो उमीद करती हों दोस्तों कि आज से ही आप आउले का सेवन करना स्टार्ट करेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर किसी परिशानी का हल ढूणना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्योशन के साथ मैं फिर आउंगी रोजाना नए नए घरेलू उप्चारों के साथ जिससे आप अपनी परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए हल्दी रहें, फिट रहें, खुश रहें तेंक्यो दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले सभी वीडियोज को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके